गुड इवनिंग बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे ऑप्टिक्स का लेक्चर नंबर 25। इस लेक्चर नंबर 25 में हम लोग लेंस टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए आज का टॉपिक है important points related to a spherical lens. Important points related to a spherical lens, गोलीय लेंस से संबंधित कुछ मुख्य बातें। तो हम लोगों ने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि स्फेरिकल लेंस दो टाइप का होता है, convex lens and concave lens. फिर कॉन्वेक्स लेंस तीन प्रकार का होता है, बाई कॉन्वेक्स या double convex, plano convex and concavo convex. Concave lens भी तीन प्रकार का होता है, बाई कनकेव या double concave, plano concave and convexo concave. फिर यह भी पढ़ा था कि अगर किसी बाई कॉन्वेक्स लेंस का दोनों रेडियस बराबर हो तो उसको इक्वी कॉन्वेक्स कहते हैं, और अगर किसी बाई कनकेव या डबल कनकेव लेंस का दोनों रेडियस बराबर हो तो उसको इक्वी कॉन्केव कहते हैं। चलिए आगे अब हम कंटिन्यू करते हैं। आज के क्लास में हम लोग क्या सीखेंगे कि किसी लेंस में एक ऑप्टिकल सेंटर होता है, किसी लेंस में एक ही ऑप्टिकल सेंटर होता है, वो कौन सा पॉइंट होता है। फिर सीखेंगे प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है लेंस का। फिर फोकस, किसी भी लेंस में दो दो फोकस होता है, किसी भी लेंस में दो फोकस होता है, एक ऑप्टिकल सेंटर होता है, एक प्रिंसिपल एक्सिस होता है, दो फोकल लेंथ होता है और एक एपर्चर होता है। तो किसी भी लेंस में कितना फोकस होता है? दो फोकस, एक होता है एफ वन यानी फर्स्ट फोकस और दूसरा होता है एफ टू यानी सेकंड फोकस। किसी भी लेंस में दो दो फोकल लेंथ होता है यानी दो फोकस दूरियाँ होती है, एक होता है फर्स्ट फोकल लेंथ यानी एफ वन और दूसरा होता है सेकंड फोकल लेंथ एफ टू। और एपर्चर, एपर्चर को हिंदी में अभिमुख या द्वारक कहते हैं। तो इस पांचों पॉइंट को आज के क्लास में हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए बारी-बारी से हम लोग देखते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ऑप्टिकल सेंटर क्या है। ये मान लीजिए एक कॉन्वेक्स लेंस है, इसमें दो सरफेस है। ये पहला वाला जो सरफेस है इसका पोल कहां पर होगा? यहां पर, इसको हम P1 कहते हैं। और दूसरा वाला जो सरफेस है इसका पोल कहां होगा? बीच में होता है पोल, इसको P2 कहेंगे। <coughs> दोनों पोल को मिलाने वाला जो लाइन होगा उसको हम प्रिंसिपल एक्सिस कहेंगे। तो इस लाइन को हम क्या कहेंगे? Principal axis.
ये वाला जो सरफेस है इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर होगा C1। ये भी तो किसी गोले का ही हिस्सा है। लेंस में दो दो गोलीय सतह होता है, किसी भी लेंस में दो गोलीय सतह होता है। ये फर्स्ट गोलीय सतह है, पहला गोलीय सतह, और ये सेकंड गोलीय सतह है, सेकंड स्फेरिकल सरफेस। इस गोलीय सतह का रेडियस, सॉरी सेंटर किधर होगा, इधर होगा, इसको हम C1 कहते हैं। और इसके पोल से इसके सेंटर का डिस्टेंस क्या कहलाएगा, R1, यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर। ये वाला जो सरफेस है ये इस गोले का हिस्सा है, इसका सेंटर किधर होगा, इधर C2, और इसके पोल से, इसके पोल से जो ये डिस्टेंस होगा इसको कहेंगे R2। क्या जरूरी है कि R1 और R2 बराबर हो? R1 R2 बराबर हो भी सकता है या R1 R2 का मान बराबर नहीं भी हो सकता है। इस बात को याद रखिएगा, लेंस में दो गोलीय सतह होता है, दोनों गोलीय सतह का जो सेंटर होता है वो अपने अपने पोल से बराबर दूरी पर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। इसका मतलब किसी भी लेंस में दो गोलीय सतह होता है, दो गोलीय सतह होता है, दो पोल होता है, दो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है और दो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है। ये दोनों रेडियस ऑफ कर्वेचर बराबर हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है। क्लियर है? अगर लेंस बहुत पतला हो, लेंस क्या हो, बहुत पतला, थीन हो, पतला लेंस हो। पतला लेंस किसको कहेंगे? जिसका ये वाला दूरी बहुत कम हो। तो हम लोग C1 और C2 का डिस्टेंस इसके पोल से नहीं मापेंगे, बल्कि यहां से मापेंगे, बीच वाले बिंदु से, जिसको O कहते हैं। O का मतलब हो गया ऑप्टिकल सेंटर। इस बिंदु O को कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर। लेंस के ठीक बीच में एक बिंदु O होता है, लेंस के ठीक बीचों बीच एक बिंदु O होता है जिसको ऑप्टिकल सेंटर यानी प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। चूंकि अगर लेंस पतला होगा तो यह जो दूरी है P1 C1, P1 C1, P1 C1, इस दूरी को आपने R1 कहा, P1 C1 को आपने R1 कहा, और P2 C2 वो इसके पोल से जो इसके सेंटर का डिस्टेंस है P2 C2, इसको आपने क्या कहा, R2 कहा। तो हम सेंटर C1 की दूरी कहां से माप रहे हैं, P1 से, और सेंटर C2 की दूरी कहां से माप रहे हैं, P2 से। तो अब हम सारा दूरी कहां से मापेंगे, O से मापेंगे। तो सेंटर C1 की दूरी O से कितनी हो जाएगी, OC1। तो P1 C1 बराबर OC1 होगा। P1 C1 का मान लगभग OC1। अब ध्यान से देखिएगा, P1 से C1 की दूरी, P1 से C1 की दूरी और बिंदु O से C1 की दूरी लगभग बराबर होगी। क्यों? क्योंकि ये लेंस पतला है, पतला है मतलब ये, ये वाला डिस्टेंस कम है।
तो इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। उसी प्रकार P2 से C2 की दूरी, P2 से C2 की दूरी को हम OC2 कह सकते हैं। इसका मतलब लेंस में दो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है और दोनों सेंटर ऑफ कर्वेचर का डिस्टेंस कहां से मापना चाहिए? O से। O से तब मापना चाहिए जब लेंस पतला हो। तो हम लोग को पूरे सिलेबस में थिन लेंस के बारे में पढ़ना है, थिक लेंस के बारे में नहीं पढ़ना है। हम लोगों को क्लास ट्वेल्व के सिलेबस में कौन सा लेंस पढ़ना है? थिन लेंस, पतला लेंस, पतला लेंस। इसलिए सभी डिस्टेंस हम कहां से मापेंगे? ओ से मापेंगे। अगर मान लीजिए लेंस के सामने कोई वस्तु रख दिया जाए तो इस वस्तु की दूरी को, इस वस्तु की दूरी को कहां से मापिएगा? ओ से मापिएगा। ना तो P1 से मापेंगे ना P2 से मापेंगे, सभी दूरियां कहां से मापी जाएंगी? ओ से। ओ को क्या कहते हैं? Optical centre. ध्यान से देखिए, ये पतला लेंस है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये ऑप्टिकल सेंटर ओ है, इसी लाइन को हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। ये पहला सरफेस है, फर्स्ट सरफेस, और ये दूसरा सरफेस है। इस लेंस में दो गोलीय सतह है और ये कौन सा लेंस है? ये उत्तल लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है। पहले सरफेस का सेंटर इधर होगा और दूसरे सरफेस का सेंटर इधर होगा। ओ से C1 के डिस्टेंस को हम R1 कहेंगे और O से C2 के डिस्टेंस को R2 कहेंगे। R1 R2 का मान बराबर हो भी सकता है या R1 R2 का मान बराबर नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो किसी भी लेंस में दो सेंटर होगा, दो रेडियस होगा, दोनों रेडियस बराबर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। ऑप्टिकल सेंटर बीच वाला पॉइंट होता है। ऑप्टिकल सेंटर लेंस के बीच में एक ऐसा पॉइंट होता है जहां से अगर कोई भी रे पास होगा तो वो अनडेविएटेड पास होगा, यानी बिना विचलित हुए सीधे गुजर जाएगा। देखो ये रे अगर ऑप्टिकल सेंटर से जाएगा तो सीधा आर पार निकल जाएगा, कहीं कोई इसमें विचलन नहीं होगा। ऑप्टिकल सेंटर एक ऐसा बिंदु होता है लेंस के मध्य में होता है और इससे को जाने वाली कोई भी किरण बिना विचलित हुए सीधे निकलती है। ये कौन सा लेंस है? Concave lens. इसमें भी दो <clears throat> surface है, ये वाला फर्स्ट सरफेस है, ये वाला सेकंड सरफेस है। पहले सरफेस का सेंटर इधर होगा, ये बीच वाला पॉइंट ऑप्टिकल सेंटर है, और दूसरे सरफेस का सेंटर इधर होगा। ये डिस्टेंस R1 हो गया, ये डिस्टेंस R2 हो गया। ऑप्टिकल सेंटर लेंस के बीच में एक ऐसा बिंदु होता है जहां से गुजरने वाली कोई भी किरण बिना विचलित हुए सीधे आर पार निकलती है, ठीक है। तो ऑप्टिकल सेंटर क्या है? ऑप्टिकल सेंटर लेंस के ठीक बीच में स्थित एक ऐसा पॉइंट है जहां से अगर कोई भी रे गुजरती है तो उसमें कोई विचलन नहीं होता, कोई अपवर्तन नहीं होता, वो सीधा आर पार अनडेविएटेड गुजरती है, बिना विचलित हुए गुजरती है। और सभी दूरियां कहां से मापी जाती है? ऑप्टिकल सेंटर से मापी जाती है। सारा डिस्टेंस कहां से मापेंगे? ऑप्टिकल सेंटर से।
ये ओ हो गया ऑप्टिकल सेंटर। अगर कोई रे यहां से गुजरेगा तो ये बेंड कर जाएगा, कोई रे यहां से गुजरेगा तो ये भी बेंड कर जाएगा, यहां से गुजरेगा ये भी मुड़ जाएगा, यहां से गुजरेगा ये भी मुड़ जाएगा। लेकिन अगर कोई रे ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगा तो ये नहीं मुड़ेगा, ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगा तो नहीं मुड़ेगा, ठीक है। तो ऑप्टिकल सेंटर एक ऐसा बिंदु है जो लेंस के ठीक बीचों बीच स्थित होता है और यहां से गुजरने वाली कोई भी किरण बिना विचलित हुए सीधे आर पार निकल जाती है। लेंस में और भी कई पॉइंट्स होते हैं जहां से कोई भी रे गुजरेगा तो वो क्या होगा, या तो कन्वर्ज होगा या डाइवर्ज होगा, ठीक है। और किसी भी पॉइंट से अगर कोई किरण गुजरेगी तो वो अपने पथ से विचलित हो जाएगी। लेकिन <clears throat> यहां पर क्या देख रहे हैं कि ये जो तीन पॉइंट है ए बी सी, इस तीनों पॉइंट से जो रे पास हो रहा है वो क्या हो गया, विचलित हो गया, ऊपर की ओर मुड़ गया, इसमें नीचे की ओर मुड़ गया। इसको कहते हैं डाइवर्ज होना यानी फैल जाना, इसको कहते हैं कन्वर्ज होना यानी एक जगह आकर जमा हो जाना। लेकिन ऑप्टिकल सेंटर से अगर कोई रे पास होती है तो उसमें कोई भी डेविएशन नहीं होगा, वो बिना विचलित हुए सीधे आर पार निकलेगी, यानी वो ना तो कन्वर्ज होगा ना डाइवर्ज होगा, सीधे एकदम स्ट्रेट निकल जाएगा। ऑप्टिकल सेंटर समझ में आ गया। और सारा डिस्टेंस, चाहे ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हो, इमेज का डिस्टेंस हो, कोई भी डिस्टेंस अगर मापना हो या फोकल लेंथ मापना हो तो वो सभी डिस्टेंस को हम लोग ऑप्टिकल सेंटर से ही मापते हैं। क्लियर है? चूंकि लेंस में दो गोलीय सतह होता है तो दोनों गोलीय सतह का जो वक्रता केंद्र है यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर, उसको मिलाने वाले रेखा को हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। मुख्य अक्ष या प्रधान अक्ष क्या है? The line joining the two centre of curvature is called principal axis. वह रेखा जो दोनों वक्रता केंद्र को, दोनों सेंटर ऑफ कर्वेचर को अर्थात C1 और C2 को मिलाती है, उसे ही हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं, मुख्य अक्ष या प्रधान अक्ष। अब देखिए फोकस, लेंस में दो फोकस होता है, लेंस में दो फोकस होता है, एक होता है फर्स्ट फोकस जिसको F1 कहते हैं और दूसरा होता है सेकेंड फोकस जिसको F2 कहते हैं। लेंस में कितना फोकस होता है? दो focus, first focus second focus, यानी F1 and F2। ध्यान दीजिएगा फोकस क्या होता है? एक पॉइंट होता है। तो ये फर्स्ट फोकस क्या है? ये एक पॉइंट है, और सेकंड फोकस क्या है? यह भी एक पॉइंट है। यह कौन सा पॉइंट होता है? यह ऑब्जेक्ट पॉइंट होता है। फर्स्ट फोकस कौन सा पॉइंट होता है? ऑब्जेक्ट पॉइंट, जिसके लिए इमेज इंफिनिटी पर बनता है। जिसके लिए इमेज कहां बनता है? इंफिनिटी पर बनता है, इंफिनिटी पर बनता है। और सेकंड फोकस क्या होता है? यह इमेज पॉइंट होता है, इमेज पॉइंट होता है जिसके लिए ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए? ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर स्थित होना चाहिए। एक बार देखिए दोनों का डिफिनेशन क्या है। तो लेंस में दो फोकस होता है, first focus and second focus. First focus object point होता है, फर्स्ट फोकस ऑब्जेक्ट पॉइंट होता है, सेकंड फोकस इमेज पॉइंट होता है। याद रहेगा, पहला फोकस ऑब्जेक्ट पॉइंट है, दूसरा फोकस इमेज पॉइंट है। पहला फोकस ऑब्जेक्ट पॉइंट है, दूसरा फोकस इमेज पॉइंट है। फर्स्ट फोकस ऑब्जेक्ट पॉइंट है, कैसा ऑब्जेक्ट पॉइंट है? तो वैसा ऑब्जेक्ट पॉइंट है जिसके लिए इमेज कहां पर होता है? इंफिनिटी पर। और सेकंड फोकस इमेज पॉइंट है, कैसा इमेज पॉइंट है? जिसके लिए ऑब्जेक्ट कहां होता है? इंफिनिटी पर। तो देख लेते हैं, ये एक कॉन्वेक्स लेंस है, ये कॉन्वेक्स लेंस है। पहले हम फर्स्ट फोकस के बारे में जानते हैं। कॉन्वेक्स लेंस का ये प्रिंसिपल एक्सिस है और यह जो बिंदु है यही है फर्स्ट फोकस। यहां से जो भी रे जाएगा वो लेंस से गुजरने के बाद सीधा पैरेलल हो जाएगा। चूंकि कॉन्वेक्स लेंस लाइट को कन्वर्ज करता है तो जैसे ये रे इससे जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? मुड़ जाएगा, ऐसे बेंड हो जाएगा। और ये रे जैसे ही इससे जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? मुड़ जाएगा। इसको जाना था सीधा, पर ये सीधा नहीं जाएगा बल्कि ये बेंड हो जाएगा, ये मुड़ जाएगा। ठीक है, तो कॉन्वेक्स लेंस किस प्रकार का लेंस होता है? कन्वर्जिंग लेंस होता है। ये लाइट को क्या करता है? मोड़ता है, फैलाता नहीं है। अगर लाइट को फैलाता तो लाइट जा रहा था सीधा, लाइट कैसे जा रहा था? सीधा। अगर ये फैलाता तो ये ऐसे हो जाता, पर ये फैलाता नहीं है, ये बल्कि मोड़ देता है। तो कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्जिंग नेचर का होता है, यानी ये <clears throat> कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस किस प्रकार का होता है? कन्वर्जिंग नेचर, यानी आने वाले लाइट को मोड़ता है, इसीलिए इसको कन्वर्जिंग लेंस भी कहते हैं। कन्वर्जिंग का मतलब होता है अभिसारी, अभिसारी मतलब जो प्रकाश की किरणों को मोड़ता है, अभिसारी लेंस। तो इसको फर्स्ट फोकस कहेंगे। देखिए यहां पर अगर किसी ऑब्जेक्ट को हम रखें तो ऑब्जेक्ट से अगर दो रे निकलेगा तो ये लेंस से गुजरने के बाद सीधा निकल के चला गया, तो ये दोनों आने वाला रे है, ये दोनों जाने वाला रे है। जाने वाला रे पैरेलल हो गया, ये दोनों पैरेलल है, तो ये दोनों कहां कटेगा जाके? इन्फिनिटी पर। इसका मतलब जाने वाला रे चूंकि इन्फिनिटी पे कट रहा है, इसीलिए इमेज कहां बन रहा है? इन्फिनिटी पे, जबकि ऑब्जेक्ट यहां पर है। तो फर्स्ट फोकस क्या है? फर्स्ट फोकस ऑब्जेक्ट पॉइंट है जिसका इमेज कहां बन रहा है? सीधा इन्फिनिटी पे बन रहा है। आप इस चीज को कॉन्केव लेंस में भी देख सकते हैं।
ये कॉन्केव लेंस है, ये दो रे इंसिडेंट हो रहा है लेंस पे, कहाँ कटता हुआ लग रहा है? आने वाला रे, इंसिडेंट रे जिस पॉइंट पे कटता है या कटता हुआ लगता है उसको ऑब्जेक्ट पॉइंट कहते हैं। और ये लेंस चूँकि डाइवर्जिंग लेंस है, कॉन्केव लेंस किस प्रकार का होता है? डाइवर्जिंग यानी अपसारी। डाइवर्जिंग को क्या बोलते हैं? अपसारी। ये लाइट को फैलाता है, तो ये लाइट को क्या करेगा, जैसे ही लेंस से पास होगा ये ऊपर की ओर फैला देगा, और फैलाने के बाद ये क्या हो जाएगा? पैरेलल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आने वाला रे कहाँ कटता हुआ लग रहा है, यहाँ पे, तो ये ऑब्जेक्ट पॉइंट है, और जाने वाला रे पैरेलल हो गया, यानी कहाँ कटेगा? इन्फिनिटी पे, यानी इमेज कहाँ बन रहा है? इन्फिनिटी पे। इसका मतलब फर्स्ट फोकस क्या है? यही पॉइंट है first focus. First focus object point है जिसका इमेज कहाँ बन रहा है? इन्फिनिटी पे। फर्स्ट फोकस ऑब्जेक्ट पॉइंट है, मतलब यहाँ पर अगर एक ऑब्जेक्ट को डाल दिया जाए तो इसका इमेज सीधा कहाँ बनेगा? इन्फिनिटी पे। यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट को डाल दिया जाए तो इसका इमेज कहाँ बनेगा? इन्फिनिटी पे। तो फर्स्ट फोकस क्या है? फर्स्ट फोकस एक ऑब्जेक्ट पॉइंट है जिसके लिए इमेज कहाँ पर बनता है? इन्फिनिटी पर। अब देखिए सेकेंड फोकस क्या है। <clears throat> फर्स्ट फोकस हो गया, अब सेकेंड फोकस के बारे में बात करते हैं। ये आपका कॉन्वेक्स लेंस है। पैरेलल रे, पैरेलल रे जहाँ पर कटता है, पैरेलल रे जिस पॉइंट पे कटता है उसी को हम F2 यानी सेकेंड फोकस कहते हैं। अब देखिए ये दोनों आने वाला रे है, ये दोनों जाने वाला रे है। जाने वाला रे यहाँ पे कट रहा है, इसका मतलब ये जो F2 है यहाँ पे इमेज बन रहा है। आने वाला रे चूँकि पैरेलल है, इसका मतलब ये दोनों पैरेलल रे कहाँ से आ रहा होगा? इन्फिनिटी से। इसका मतलब ऑब्जेक्ट का इन्फिनिटी पर। तो अब बताइए सेकेंड फोकस क्या है? सेकेंड फोकस इमेज पॉइंट है। सेकेंड फोकस क्या है? इमेज पॉइंट, जिसके लिए ऑब्जेक्ट कहाँ पर है? इन्फिनिटी पर। ऑब्जेक्ट कहाँ है? इन्फिनिटी पर। इसका मतलब सेकेंड फोकस एक इमेज पॉइंट होता है जिसका ऑब्जेक्ट कहाँ पर होता है? इन्फिनिटी पर। चूँकि आने वाला रे पैरेलल है, इसका मतलब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है, और जाने वाला रे यहाँ पे कट रहा है, इसका मतलब इमेज यहाँ पे बन रहा है। इसी पॉइंट को हम F2 कहते हैं। तो <clears throat> F2 क्या है? पैरेलल रे जहाँ पे कटता है, या कॉन्केव लेंस लीजिए, कॉन्केव लेंस, ये प्रिंसिपल एक्सिस, ये इसका ऑप्टिकल सेंटर O, इस पे भी पैरेलल रे को भेजिए, तो ये लेंस क्या करेगा? पैरेलल रे को डाइवर्ज कर देगा, ऊपर की ओर फैला देगा। ये दोनों डाइवर्जिंग रे आगे तो कटेगा नहीं, क्योंकि ये फैल रहा है तो आगे नहीं कटेगा, इसको पीछे बढ़ाने पे कहाँ कटता हुआ लगेगा? यहाँ पे। तो इसी पॉइंट को हम F2 कहेंगे।
अब देखो जाने वाला रे कहाँ पे कटता हुआ प्रतीत हो रहा है, यहाँ पे, तो ये इमेज पॉइंट है। तो F2 यानी सेकंड फोकस कैसा पॉइंट है, इमेज पॉइंट, जिसके लिए ऑब्जेक्ट कहाँ है, ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है, क्योंकि आने वाला रे पैरेलल है, इसका मतलब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है। तो बताइए सेकेंड फोकस क्या होता है? सेकेंड फोकस एक इमेज पॉइंट होता है जिसके लिए ऑब्जेक्ट कहाँ पर होता है, इन्फिनिटी पर। तो याद रहेगा definition. First focus object point है जिसका इमेज इन्फिनिटी पर होता है, सेकेंड फोकस इमेज पॉइंट है जिसका ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर होता है। पैरेलल रे, आने वाला रे अगर पैरेलल हो तो वो हमेशा F2 से पास होता है। आने वाला रे देख रहे हैं, अगर पैरेलल रे किसी भी लेंस पर अगर पैरेलल रे आएगा तो वो हमेशा F2 से जाएगा या F2 से जाता हुआ प्रतीत होगा। कॉन्वेक्स लेंस में सचमुच ये F2 से जाता है, कनकेव लेंस में ये F2 से जाता हुआ प्रतीत हो रहा है, ठीक है। <clears throat> इसमें देखिए ऑप्टिकल सेंटर के इधर वाला सारा डिस्टेंस पॉजिटिव होगा और ऑप्टिकल सेंटर के इधर वाला डिस्टेंस क्या होगा, निगेटिव। ऑप्टिकल सेंटर के इधर वाला डिस्टेंस निगेटिव होगा और इधर वाला पॉजिटिव होगा, जैसे कि नंबर लाइन पे होता है, जैसे कि मिरर में हमने बताया था। ऊपर का हाइट पॉजिटिव होता है, नीचे का हाइट निगेटिव होता है। अब ध्यान से देखिए, ऑप्टिकल सेंटर O और F2 इसके बीच के डिस्टेंस को हम कहते हैं सेकेंड फोकल लेंथ, इसको स्मॉल f2 से डिनोट करते हैं। ये जो ऑप्टिकल सेंटर O है और ये जो सेकेंड फोकस है, इस दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस कहलाता है second focal length. Optical centre O और F2 के बीच का जो डिस्टेंस है इसको कहते हैं second focal length F2, F2 बराबर OF2। और ऑप्टिकल सेंटर और फर्स्ट फोकस के बीच के डिस्टेंस को फर्स्ट फोकल लेंथ कहते हैं। तो इसका जो सेकेंड फोकल लेंथ है यानी F2, ये पॉजिटिव है। कॉन्वेक्स लेंस का सेकेंड फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है, कनकेव लेंस का सेकेंड फोकल लेंथ निगेटिव होता है। अब ध्यान से देखिए, ये OF2 इधर है निगेटिव साइड, तो कॉन्वेक्स लेंस का F2 positive होता है जबकि कनकेव लेंस का F2 negative होता है। तो जैसे कि किसी भी लेंस में दो फोकस पॉइंट होता है, वैसे ही दो फोकल लेंथ होगा, first focal length, second focal length. देख लेते हैं। फोकल लेंथ, किसी भी लेंस में दो फोकल लेंथ होता है, एक होता है फर्स्ट फोकल लेंथ, इसको कहते हैं हिंदी में प्रथम फोकस दूरी, इसको स्मॉल एफ वन से डिनोट करते हैं, और दूसरा होता है सेकेंड फोकल लेंथ, इसको कहते हैं द्वितीय फोकस दूरी F2।
ये कॉन्वेक्स लेंस है, इसका फर्स्ट फोकस इधर होता है और सेकेंड फोकस इधर होता है, अभी अभी हमने आपको बताया था, और इधर ऑप्टिकल सेंटर होता है। जबकि कॉन्केव लेंस में उल्टा होता है। कॉन्केव लेंस का फर्स्ट फोकल लेंथ यानी फर्स्ट फोकस इधर होता है, सेकेंड फोकस इधर होता है और बीच में ऑप्टिकल सेंटर होता है। ऑप्टिकल सेंटर से सेकेंड फोकस के बीच के डिस्टेंस को second focal length, optical centre से फर्स्ट फोकस के बीच के डिस्टेंस को first focal length, optical centre से सेकेंड फोकस के बीच के डिस्टेंस को सेकेंड फोकल लेंथ F2, और O से F1 के बीच के डिस्टेंस को स्मॉल एफ वन। ये small F one small F two ये दोनों फोकल लेंथ है, जबकि ये capital F one capital F two ये दोनों पॉइंट है, जिसको फोकस पॉइंट या सीधा फोकस भी बोलते हैं। ठीक है, अब ध्यान दीजिए, अगर सिर्फ फोकल लेंथ हम बोलते हैं, फोकल लेंथ, तो इसका हमेशा मतलब सेकेंड फोकल लेंथ होता है। देखिए फोकल लेंथ तो दो प्रकार का होता है, एक होता है फर्स्ट फोकल लेंथ F1 और एक होता है सेकंड फोकल लेंथ F2। अगर किसी क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक कॉन्वेक्स लेंस है जिसका फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर है, तो आप वहां पर कंफ्यूज हो जाइएगा, आप सोचिएगा कि फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर है तो ये कौन सा फोकल लेंथ है, ये फर्स्ट फोकल लेंथ है या सेकंड फोकल लेंथ है। तो जब भी ऐसा लिखा हो फोकल लेंथ, तो फोकल लेंथ का मतलब हमेशा सेकंड फोकल लेंथ होता है। जब तक कि फर्स्ट कहा ना जाए तब तक फोकल लेंथ का मतलब हमेशा आपको सेकंड फोकल लेंथ ही समझना है। तो अब आप बताओ, फोकल लेंथ का मतलब अगर सेकंड फोकल लेंथ होता है तो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा। फोकल लेंथ का मतलब सेकंड फोकल लेंथ, तो ये तो पॉजिटिव होगा, क्योंकि पहला जो फोकल लेंथ है F1 ये इंपॉर्टेंट नहीं है। हमेशा फोकल लेंथ का मतलब सेकंड फोकल लेंथ ही होता है। फोकल लेंथ दो प्रकार का होता है, first focal length, second focal length. इस दोनों प्रकार में जो पहला फोकल लेंथ होता है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दूसरा फोकल लेंथ होता है। और अगर हम केवल फोकल लेंथ बोलते हैं, अगर सिर्फ हम फोकल लेंथ बोलते हैं, फोकस दूरी बोलते हैं, तो फोकस दूरी का मतलब हमेशा सेकंड फोकल लेंथ होता है। तो सेकंड फोकल लेंथ इसमें क्या होता है, निगेटिव। तो याद रखेंगे कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है और कनकेव लेंथ का फोकल लेंथ निगेटिव होता है। यहां पर फोकल लेंथ एफ का मतलब F2 हुआ, जहां भी एफ लिखा हुआ एफ का मतलब F2 होता है, एफ का मतलब F2। तो अब बताइए, उत्तल लेंस की फोकस दूरी पॉजिटिव होती है, अवतल लेंस की फोकस दूरी निगेटिव होती है। उत्तल लेंस की फोकस दूरी, फोकस दूरी मतलब द्वितीय फोकस दूरी, बार बार कर रहे हैं, फोकस दूरी का मतलब द्वितीय फोकस दूरी, फोकल लेंथ का मतलब सेकंड फोकल लेंथ। अगर एफ लिखा हुआ है तो एफ का मतलब तो फोकल लेंथ होता है, तो एफ का मतलब हमेशा F2 समझना है। क्लियर है? अब बताइए कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ, कॉन्वेक्स लेंस का focal length positive, concave lens का focal length negative. Convex lens का focal length positive, concave lens का फोकल लेंथ निगेटिव। अभी अभी हम बात कर रहे थे कि पैरेलल रे, किसी भी लेंस पर अगर पैरेलल रे आएगा तो वो हमेशा F2 से जाएगा।
तो इसका कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है, सेकेंड फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है, इसका मतलब ये लेंस क्या करता है, आने वाले रे को कन्वर्ज करता है, इसलिए इसका नाम है कन्वर्जिंग लेंस। कॉन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग लेंस इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है। इस पर अगर पैरेलल रे आएगा तो ये भी F2 से जाएगा, तो ये तो डाइवर्ज करता है, ये F2 से जाता हुआ प्रतीत होता है, ऐसे करके ये डाइवर्ज करता है। पैरेलल रे हमेशा या तो F2 से जाता है, जैसे देखिए पैरेलल रे आया F2 से गया, पैरेलल रे आया F2 से जाता हुआ प्रतीत हो रहा है। तो चूंकि इसका फोकल लेंथ निगेटिव है, इसका मतलब ये लाइट को क्या कर रहा है, डाइवर्ज कर रहा है। तो जिस लेंस का फोकल लेंथ निगेटिव होगा, फोकल लेंथ मतलब F2 के बारे में बात कर रहा है, जिस लेंस का फोकल लेंथ निगेटिव होगा वो डाइवर्जिंग लेंस होगा, जिस किसी लेंस का फोकल लेंथ निगेटिव होगा वो डाइवर्जिंग होगा, और जिस लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा वो कन्वर्जिंग होगा। कन्वर्जिंग का मतलब लाइट को ये कन्वर्ज करेगा, इधर इधर मोड़ेगा तो इसका फोकल लेंथ पॉजिटिव हो जाएगा। ये लाइट को जैसे डाइवर्ज करेगा तो ये पीछे आके कटेगा तो इसका फोकल लेंथ निगेटिव हो जाएगा। ठीक है, तो <clears throat> आप किसको कन्वर्जिंग लेंस कहेंगे? हम उस लेंस को कन्वर्जिंग लेंस कहेंगे जिसका फोकल लेंथ पॉजिटिव हो, उस लेंस को डाइवर्जिंग लेंस कहेंगे जिसका फोकल लेंथ निगेटिव हो। आप जरा सोचिए ना, अगर कोई भी लेंस डाइवर्जिंग होगा तो वो आने वाले रे को क्या करेगा, डाइवर्ज, डाइवर्ज करेगा तो वो सारा रे कहाँ कटता हुआ लगेगा, पीछे, यानी निगेटिव साइड, यानी इसका फोकल लेंथ निगेटिव हो जाएगा। तो डाइवर्जिंग लेंस का फोकल लेंथ निगेटिव, चूंकि कनकेव लेंस डाइवर्जिंग लेंस होता है इसलिए इसका फोकल लेंथ निगेटिव होता है, कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्जिंग लेंस होता है इसलिए इसका फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है। और याद रखिए कि F1 और F2 इस दोनों की वैल्यू हमेशा इक्वल होती है, F1 is always equal to F2। किसी भी लेंस में दो फोकल लेंथ होता है और दोनों फोकल लेंथ का डिस्टेंस हमेशा सेम होता है, याद रहेगा। F1 और F2 ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस हमेशा बराबर होता है, F1 is equal to F2। अगर ये डिस्टेंस 10 सेंटीमीटर है तो यह भी दूरी कितना होगा, 10 सेंटीमीटर। एक निगेटिव होगा एक पॉजिटिव होगा। अब देखिए कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ यानी F2 positive होता है, इसका मतलब F1 negative होगा। कनकेव लेंस का फोकल लेंथ, सारे पॉइंट को अच्छे से समझ के याद कर लीजिएगा। किसी भी लेंस में दो फोकल लेंथ होता है, दोनों बराबर होता है। कॉन्वेक्स लेंस का F2 इधर है, F1 इधर है, ये ऑप्टिकल सेंटर है, इस दूरी को F2 कहेंगे, इस दूरी को F1 कहेंगे। अगर F1 की वैल्यू 10 सेंटीमीटर है तो F2 की भी वैल्यू 10 सेंटीमीटर होगी। F2 यहां पर प्लस दस लिखेंगे, F1 का वैल्यू माइनस दस लिखेंगे क्योंकि इधर है। कनकेव लेंस में आइए, प्रिंसिपल एक्सिस ऑप्टिकल सेंटर, इसका इधर F2 होता है, इधर F1 होता है। F2 हमेशा इधर निगेटिव साइड होता है, इसका F2 हमेशा पॉजिटिव साइड होता है। आपको अगर याद रखना है तो केवल F2 याद रखिए, कंफ्यूज मत होइए, केवल आप सेकेंड फोकस के बारे में याद रखिए कि उत्तल लेंस का second focal length positive side होता है, अवतल का निगेटिव साइड होता है। ये कन्वर्जिंग है, ये डाइवर्जिंग है। इसका नेचर कैसा है? कन्वर्जिंग, यानी अभिसारी, आने वाले लाइट को ये मोड़ देता है। पैरेलल रे जैसे आएगा ये मोड़ देगा, तभी तो इसका फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा। और ये आने वाले रे को फैला देता है तो जाके पीछे कटता है यहाँ पर, इसीलिए इसका फोकल लेंथ नेगेटिव होता है। इसको सेकंड फोकल लेंथ F2, इसको फर्स्ट फोकल लेंथ F1, और दोनों बराबर होता है। अगर F1 20 centimetre है तो F2 कितना होगा? 20 होगा, लेकिन F2 minus होगा, F1 plus होगा। जब भी हम फोकल लेंथ बोलते हैं तो फोकल लेंथ का मतलब हमेशा F2 होता है, फोकल लेंथ का मतलब कभी भी F1 नहीं होता। तो F1 को भूल जाओ, F1 को भूल जाओ, केवल आप इस फोकल लेंथ के बारे में सोचो, यही है आपका फोकल लेंथ F, यही है आपका फोकल लेंथ F। अब बताओ उत्तल लेंस का फोकस दूरी क्या होता है? पॉजिटिव, क्योंकि यह आने वाले रे को क्या करता है? कन्वर्ज। अवतल लेंस का फोकस दूरी क्या होता है? निगेटिव साइड, क्योंकि ये आने वाले रे को क्या करता है? डाइवर्ज। समझ में आ रहा है? तो इसका फोकल लेंथ पॉजिटिव, ये कन्वर्जिंग नेचर, इसका फोकल लेंथ डाइवर्जिंग, सॉरी इसका फोकल लेंथ निगेटिव, इसका नेचर डाइवर्जिंग होता है। डाइवर्जिंग नेचर मतलब ये फैला देता है आने वाले रे को, इसको कहते हैं अपसारी। अपसारी, अप का मतलब फैला देना, अभी का मतलब मोड़ देना, ठीक है। तो कन्वर्जिंग लेंस वैसा लेंस होता है जो आने वाले रे को मोड़ता है, ठीक। और कन्वर्जिंग लेंस का फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव होगा। जैसे ये लाइट को मोड़ेगा तो इसका फोकल लेंथ इधर आके मिलेगा, यानी पॉजिटिव साइड। और जो लेंस लाइट को डाइवर्स करता है उसको डाइवर्जिंग लेंस कहते हैं, और डाइवर्जिंग लेंस का फोकल लेंथ निगेटिव होता है। कनकेव लेंस डाइवर्जिंग होता है, इसका फोकल लेंथ निगेटिव होता है। कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्जिंग होता है, इसका फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है। फोकल लेंथ का मतलब हमेशा सेकंड फोकल लेंथ होता है। तो किसी भी लेंस में F1 और F2 की वैल्यू हमेशा इक्वल होती है। फोकल लेंथ का मतलब हमेशा सेकंड फोकल लेंथ होता है। F1 का वैल्यू R1 का आधा नहीं होता है और F2 का वैल्यू R2 का आधा नहीं होता है। आपने मिरर में पढ़ा था, ये कनकेव मिरर है, इसका ये पोल है, ये सेंटर है, ये फोकस है, इस दूरी को रेडियस कहते हैं, इस दूरी को फोकल लेंथ कहते हैं। और आपने मिरर में पढ़ा था कि F जो होता है R का आधा होता है। लेंस में दो गोलीय सतह होता है, पहले गोलीय सतह का सेंटर इधर है, ये डिस्टेंस R1 है। तो क्या आर वन का आधा होता है एफ वन? नहीं। एक बहुत ही मजेदार बात आपको बताने जा रहे हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। किसी भी लेंस में दो गोलीय सतह होता है, इसका सी वन किधर होगा? ये पहला सरफेस है, ये दूसरा सरफेस है। इसका, इसका सेंटर, पहले सरफेस का सेंटर इधर होगा और इस दूरी को आर वन कहेंगे, दूसरे का सेंटर इधर होगा, इस दूरी को are to कहेंगे। आर वन are to बराबर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। ये जो उत्तल लेंस है इसका फोकस कहां पर होगा? इसका एफ वन इधर होता है, निगेटिव साइड, ये एफ वन है, और इसका एफ टू इधर होता है। एफ वन और एफ टू ये हमेशा बराबर दूरी पर होता है। ये जो एफ टू है और ये एफ वन है, ये हमेशा बराबर। तो ये कभी कंफ्यूजन नहीं रखिएगा कि सी वन और ओ के ठीक बीच में एफ वन होगा और सी टू और ओ के बीच में एफ टू होगा, ऐसा नहीं होता है। एफ वन एफ टू को सेंटर ऑफ कर्वेचर से कोई मतलब नहीं है, लेकिन मिरर में तो ऐसा हम पढ़ाए थे, मिरर में हमने पढ़ाया था कि पोल और सेंटर के ठीक बीच में फोकस होता है, तो उस हिसाब से ऑप्टिकल सेंटर और सी वन के बीच में एफ वन होना चाहिए, लेकिन एफ वन इधर है, और ऑप्टिकल सेंटर और सी टू के बीच में एफ टू होना चाहिए, लेकिन यहां बीच में नहीं है बल्कि इधर है। और एफ वन और एफ टू बीच में नहीं होता, कहीं भी हो सकता है। इसका मतलब एफ वन एफ टू को C one C R one R two से कोई मतलब नहीं है, एफ वन एफ टू को सी वन सी टू से कोई मतलब नहीं है। मान लीजिए आर वन का वैल्यू 50 सेंटीमीटर है और are to का वैल्यू 40 सेंटीमीटर है, <clears throat> तो क्या एफ वन का वैल्यू 25 और एफ टू का वैल्यू इसका आधा करो तो 20, क्या ऐसा होगा? ऐसा नहीं होता है। एफ वन एफ टू हमेशा बराबर होता है, रेडियस बराबर हो या ना हो, एफ वन एफ टू हमेशा बराबर होता है। आपको पहले ही पॉइंट में सिखा, एफ वन एफ टू किसी भी लेंस में दोनों फोकल लेंथ हमेशा बराबर होता है। फोकल लेंथ का मतलब सेकंड फोकल लेंथ। एफ वन का मान आर वन का आधा नहीं होता है। अगर आर वन दिया हुआ है 50 सेंटीमीटर, तो क्या एफ वन का मान 50 का आधा 25 होगा? ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता, is equal not to. और एफ टू का मान are to का आधा नहीं होता है। तो सवाल है एफ वन या एफ टू का मान कहां से निकालेंगे? तो एफ वन या एफ टू का मान, एफ वन को तो छोड़ दीजिए क्योंकि एफ टू का जो मान होगा वही एफ वन का होगा। एफ टू का जो मान निकलता है, एफ टू का मतलब एफ, और एफ का जो मान निकलता है वो लेंस मेकर फार्मूला से निकलता है। कौन सा फार्मूला? Lens makers formula. ध्यान से नाम याद रखिए, इसको हिंदी में कहते हैं लेंस निर्माता सूत्र, लेंस निर्माता सूत्र। यह जो फार्मूला होता है, इसी फार्मूला से फोकल लेंथ, किसी भी लेंस का जो फोकल लेंथ होता है वो लेंस मेकर फार्मूला से ही ज्ञात किया जाता है। किसी भी लेंस का जो फोकल लेंथ होता है अर्थात सेकेंड फोकल लेंथ, उसका मान हमेशा लेंस मेकर फार्मूला से ज्ञात किया जाता है। कभी भी आप मत सोचना कि फोकल लेंथ का फार्मूला रेडियस का हाफ होगा, ये मिरर में होता है, दर्पण में हमने पढ़ा था एफ बराबर आर बाई टू होता है, लेकिन मिरर में, सॉरी लेंस में, लेंस में एफ का मान आर बाई टू नहीं होता है।
मिरर में मिरर में एफ का मान आर बाई टू के बराबर होता है, लेकिन लेंस में एफ का मान आर बाई टू के बराबर नहीं होता है, बल्कि फोकल लेंथ को निकालने का फॉर्मूला क्या है, लेंस मेकर फॉर्मूला। ठीक है, तो ये चारों पॉइंट याद रखेंगे। अब लास्ट पॉइंट बच गया है, एपर्चर किसको कहते हैं। एपर्चर, एपर्चर को हिंदी में द्वारक या अभिमुख कहते हैं, द्वारक या अभिमुख। ये क्या चीज है? तो देखिए, कोई भी जो लेंस होता है वो बड़ा या छोटा हो सकता है। इस तीनों लेंस को ध्यान से देखिए, ये बड़ा है, ये छोटा है, ये और छोटा है। ये वाला जो लाइन है, इसी लाइन को हम एपर्चर कहते हैं। अगर इस रेखा की लंबाई 50 सेंटीमीटर है तो हम बोलेंगे एपर्चर 50 सेंटीमीटर है। इस रेखा की लंबाई अगर 40 सेंटीमीटर या मान लो 30 है तो एपर्चर 30 है। और इस रेखा की लंबाई अगर 10 सेंटीमीटर है तो एपर्चर 10 है। यानी किसी लेंस में जो बीच वाले लाइन का लेंथ होता है इसी को एपर्चर कहते हैं। यानी <clears throat> इसका एपर्चर बड़ा है, इसका मतलब इसमें ज्यादा हिस्से पर लाइट आएगा। इसका एपर्चर छोटा है, इसमें कम हिस्से पर लाइट आएगा। इसका एपर्चर और छोटा है, इसमें और कम लाइट आएगा। इसका मतलब किसी लेंस का एपर्चर बड़ा है, इसका मतलब उससे अधिक लाइट पास होगा। तो एपर्चर क्या है? लेंस के जिस हिस्से से लाइट पास होता है उस हिस्से का जो इफेक्टिव डायमीटर है उसी को एपर्चर कहते हैं। ध्यान दीजिए, ये गोलीय सतह, ये गोलीय सतह है, इसका ये क्या हो गया डायमीटर, और ये भी गोलीय सतह, ये क्या हो गया डायमीटर। तो इफेक्टिव डायमीटर को ही एपर्चर कहते हैं। ये दो गोलीय सतह होता है ना लेंस में, लेंस में दो गोलीय सतह होता है, तो बीच वाला जो लाइन है, बीच वाला लाइन को क्या बोलते हैं, इफेक्टिव डायमीटर, यानी प्रभावी व्यास। तो किसी लेंस में जितने हिस्से से लाइट पास होता है, किसी लेंस में जितने एरिया से लाइट पास होता है, उसी एरिया के प्रभावी व्यास को यानी इफेक्टिव डायमीटर को एपर्चर कहते हैं। लेंस के प्रकाश गमन वाले क्षेत्रफल के प्रभावी व्यास को एपर्चर कहते हैं। The effective diameter of light transmitting area, ये इतने से एरिया से लाइट ट्रांसमिट हो रहा है, पास हो रहा है, तो इस एरिया का, का जो इफेक्टिव डायमीटर होगा, इस, इस एरिया का जो इफेक्टिव डायमीटर होगा, इसी को हम एपर्चर कहते हैं। समझ में आ गया? तो चलिए आज के लिए इतना ही, अगले लेक्चर में मिलते हैं। धन्यवाद। <clears throat>